डिपार्टमेंट ऑफ फार्मा के सचिव डॉक्टर Arunish Chawla हमारे साथ हैं। सर, समझना चाहते हैं कि क्या कुछ नया इनिशिएटिव फार्मास्यूटिकल डिपार्टमेंट की तरफ से आप लोगों की तरफ से लिए जा रहे हैं?
जैसा कि आप जानते हैं कि pharmaceutical is the star sector of the Indian economy. Pharma और मेडिटेक में आ, हमारी जो ग्रोथ या जो वार्षिक दर है वो पर साल डबल डिजिट से भी ज़्यादा है। और ये मैन्युफैक्चरिंग में जो मेक इन इंडिया का माननीय ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर साहब का जो कार्यक्रम है या जो इनिशिएटिव है उसका एक बहुत ही सफल उदाहरण है। और पीएलआई स्कीम्स ने बहुत अच्छा काम किया है। हमारी प्रोत्साहन योजनाओं ने जो इंडस्ट्री के लिए हैं उसमें भी बहुत अच्छा काम हुआ है। और अभी वीकेंड पे दो तीन दिन पहले पच, पचास ग्रीन फील्ड प्लांट उनका उद्घाटन माननीय स्वास्थ्य एवं औषध मंत्री जी द्वारा किया गया था, जिसमें बल्क ड्रग्स और मेडिकल डिवाइसेस जो हमेशा से इंपोर्ट होते थे, आयात होते थे बाहर से, उन्हें भी अपने हमारे ही देश में बनाने के लिए ग्रीन फील्ड प्लांट्स की स्थापना की गई है और उनका निर्माण देश में शुरू हुआ है।
जी सर, ये भी समझना चाहते हैं कि अफोर्डेबिलिटी की बात आती है, अवेलेबिलिटी की बात आती है, उसको कैसे इंश्योर करने की कोशिश करते हैं, अफोर्डेबल प्राइसेस की खास तौर पर बात करें।
आपने सही कहा, you know pharmaceuticals, medical devices, इन सब की अफोर्डेबिलिटी, ट्रीटमेंट की अफोर्डेबिलिटी का प्रश्न एक बहुत अहम प्रश्न है। इसके लिए दो बड़े इनिशिएटिव भारत सरकार ने लिए हैं। पहला इनिशिएटिव जन औषधि योजना है और जैसा कि आप जानते हैं जन औषधि परियोजना एक बहुत ही सफल उदाहरण है। ऐसा काम शायद ही दुनिया में किसी दूसरे देश में हुआ हो। 2014 में हमारे देश में सिर्फ 80 जन औषधि केंद्र थे और प्राइम मिनिस्टर साहब के नेतृत्व में इस कार्यक्रम की इतनी वृद्धि हुई है कि अब देश के हर कोने में जन औषधि केंद्र फैल गए हैं। और माननीय प्रधानमंत्री जी ने नवंबर 2023 में दो तीन महीने पहले एम्स देवघर में दस हजारवें जन औषधि केंद्र की शुरुआत की थी।
और उन्होंने लक्ष्य दिया है कि इसकी संख्या को हम आगे बढ़ाकर अगले दो तीन वर्षों में पच्चीस हज़ार तक ले जाएंगे और देश का कोई ज़िला, कोई ब्लॉक, कोई प्रखंड नहीं बचेगा, कोई अस्पताल नहीं बचेगा जिसमें जन औषधि केंद्र की सस्ती दवाइयाँ ना मिलती हों।
जी, दवाइयों को लेकर बात हो रही है तो सर कई बार ये खबरें भी आती हैं कि नकली दवाइयाँ गाज़ियाबाद में भी पकड़ा गया, लोग उसको लेकर थोड़े परेशान भी हैं क्योंकि आप दवाइयाँ, दवाइयों के लिए पैसे तो चुका रहे हैं लेकिन वो आपको मिल नहीं पा रही सही दवाइयाँ। उसको कैसे हम देखते हैं और कैसे हम उस पर आगे कदम बढ़ाने के बारे में सोचते हैं?
लोगों को बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। ये जो खबरें आ रही हैं ये इसलिए आ रही हैं कि हम लोग Active हैं। हमारा एक रिस्क फ्रेमवर्क है जिसके अंतर्गत हम आ, पूरी मार्केट को की समीक्षा करते हैं, उसको सर्वे करते हैं। हमारी रेगुलेटर्स जिसमें सीडीएसओ और जिसके अंदर नेशनल फार्मास्यूटिकल अथॉरिटी एनपीपीए, ये दोनों Active हैं और जहाँ-जहाँ से हमें सूचनाएं प्राप्त होती हैं हम उसे अपने रिस्क असेसमेंट फ्रेमवर्क में आ, शामिल करते हैं और उसके हिसाब से हम सैंपल्स भी इकट्ठा करते हैं। आ, हमारे जो कंट्रोलर्स हैं, रेगुलेटर्स हैं, सेंटर स्टेट दोनों राज्यों में और केंद्र में दोनों लेवल्स पे, वे आजकल Active भी हैं, रैंडम चेक्स भी कर रहे हैं, रेड्स भी कर रहे हैं, दवाओं की गुणवत्ता की भी जांच कर रहे हैं। और आपने देखा होगा कि इन गतिविधियों में और कार्रवाई में, सख्त कार्रवाई में काफ़ी बढ़ोतरी हुई है और अच्छा काम हुआ है। और इसके साथ-साथ ही हम सकारात्मक कदम भी उठा रहे हैं और जो क्वालिटी के प्रति सजग हैं, क्वालिटी में सुधार करना चाहते हैं, उन सब के लिए हम एक नई योजना भी लेकर आ रहे हैं। इनफैक्ट उसकी स्वीकृति सरकार से प्राप्त हो गई है और इस योजना के अंतर्गत ऐसे सभी मध्यम वर्ग और छोटे जो ड्रग मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स हैं, जो प्लांट्स हैं, जो अपनी क्वालिटी अपग्रेड करना चाहते हैं, और दो महीने पहले भारत सरकार ने क्वालिटी को अपग्रेड करने के लिए रिवाइज शेड्यूल एम स्टैंडर्ड्स की अधिसूचना जारी की थी, उसे गजट में नोटिफाई किया गया था और सभी को एक साल का समय दिया गया है कि वो रिवाइज्ड या अपग्रेडेड शेड्यूल एम स्टैंडर्ड्स के अनुसार अपने प्लांट्स को अपग्रेड करें। और ये स्टैंडर्ड्स W H O good manufacturing practices, international standards के बिल्कुल समानांतर है। और इन सभी फैक्ट्रीज, इन सभी प्लांट्स, इन सभी मैन्युफैक्चरर्स की निर्माताओं की मदद करने के लिए एक नई स्कीम भी सरकार ने अप्रूव की है, जिनके अंतर्गत जो जो कार्रवाइयाँ, जो अपग्रेड या जो इन्वेस्टमेंट इन प्लांट्स में की जाएगी, उसका 10 से 20 प्रतिशत उनकी आवश्यकताओं के अनुसार उन्हें सब्सिडी के रूप में भी दिया जाएगा। आप देखेंगे कि सरकार के इन सथक प्रयासों के कारण ना केवल गुणवत्ता या क्वालिटी की समस्या के लिए अच्छा काम होगा, सकारात्मक काम होगा, बल्कि एक साल के अंदर हमारे सारे प्लांट्स एक नए लेवल इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के समानांतर भारतीय स्टैंडर्ड होंगे और सब अपग्रेड हो जाएंगे।
अ, सर ये भी समझना चाहते हैं कि क्या कोई अ, ऐसा मैकेनिज्म भी हमारे साथ है जहाँ पे ग्रीवांसेस इंडस्ट्री तो रखती ही होगी, नॉर्मल जो आम आदमी हैं वो भी क्या ग्रीवांसेस अपनी रखते हैं और उसकी क्या सुनवाई हम लोग कर पाते हैं उस ढंग से?
हाँ बिल्कुल। आ, हमारी जो फार्मास्यूटिकल अथॉरिटी है आ, उसमें मैकेनिज़्म है, उसके अंदर वेबसाइट के ऊपर भी है, पोर्टल भी है, हेल्पलाइन भी है, जहाँ पर कोई भी शिकायत किसी प्रकार की हो, कीमत के विरुद्ध या कोई गुणवत्ता के के विरुद्ध, उसे दायर किया जाता है और वो हम सिस्टम के थ्रू फिर उसको देखते हैं, उसकी जांच भी करते हैं और उस पर आवश्यक कदम भी उठाते हैं।
ये जो इतनी कार्रवाइयाँ हो रही हैं सर, तो क्या इसमें कुछ ग्रीवांसेस भी उस तरीके के लोगों के ज़रिए आए जिसके बाद हमने ये छापेमारी भी की और हमें सफलता भी मिली?
जी बिल्कुल, आ, कोई भी चीज़ अचानक नहीं होती है, लेकिन ये स्टेट सीक्रेट है, मतलब जिन्होंने जानकारी दी उन उनके नाम या कोई भी ऑपरेशनल डिटेल हम कैमरा पे नहीं बता सकते हैं, बट निश्चित रूप से इसका स्पष्ट मतलब है कि सिस्टम अपना काम कर रहा है।
जी। लोगों से कोई अनुरोध आपकी तरफ से, अगर कोई चीज़ जो वो कहना चाह रहे हो या कुछ आप उनको कहना?
आ, मैं तो यही कहूँगा कि आ, भरोसा रखें। आ, भारत फार्मास्यूटिकल्स और मेडिकल डिवाइसेस के क्षेत्र में बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। हमारी गुणवत्ता भी बहुत अच्छी है और मैं ख़ास तौर से बताना चाहूँगा कि जेनेरिक मेडिसिन्स, जेनेरिक दवाइयों का अवश्य इस्तेमाल करें। हमारा अपने चिकित्सक बंधुओं से भी अनुरोध है कि जेनेरिक दवाओं को अवश्य लिखें और आम लो, आम जनता को, आम लोगों को जन औषधि केंद्रों पे जाने के लिए प्रेरित करें, क्योंकि वहाँ पे top quality medicine, hundred percent certified medicine, hundred percent checked medicine 50 से 80 प्रतिशत मार्केट से सस्ती मिलती हैं और हम टॉप क्वालिटी मैन्युफैक्चरर से ही वो मेडिसिन प्रोक्योर करते हैं। उसके ऊपर जन औषधि का लोगो, जन औषधि का क्यूआर कोड और मार्किंग रहती है। और कोई भी बैच हमारे पास आता है, हम उसकी रैंडमली क्वालिटी चेक करते हैं और जो दवाएं 100% क्वालिटी पैरामीटर पास करती हैं उन्हें ही आगे डिस्ट्रीब्यूशन चैनल में भेजा जाता है। तो अगर आप जन औषधि केंद्र पे जाते हैं जेनेरिक दवाइयाँ लेने, तो माननीय प्रधानमंत्री की फोटो भी वहाँ आपको दिखाई देगी। प्रधानमंत्री जन औषधि योजना की जो दवाइयाँ हैं वो गारंटीड क्वालिटी की दवाइयाँ हैं और उसमें आपको किसी तरह की कोई शंका संकोच नहीं होना चाहिए।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया सर। नई दिल्ली से Parimal Kumar, NDTV India.